Hello everyone, welcome back to PCS Mind. Friends, हम यहाँ पर कवर कर रहे हैं आपका E-Drishti Magazine से 2023 के लिए पूरे एक साल का करंट अफेयर। तो आज की क्लास में हम डिस्कस करने वाले हैं आपके Economics का करंट अफेयर पूरे एक साल का। तो आपको इस क्लास को पूरा देखना है। एक चीज़ और फ्रेंड्स, हम यहाँ पर डिस्कस कर चुके हैं ऑलरेडी। आप देखिए इस मैगजीन के इंडेक्स को मैं आपको दिखाती हूँ। अगर आप मुझे रेगुलरली फॉलो कर रहे हैं तो आपको, अ, करंट अफेयर बहुत ही अच्छे से प्रिपेयर हो रहा होगा, ठीक है। देखिए ये इस मैगजीन का इंडेक्स है। तो सबसे पहले इस मैगजीन के इंडेक्स में आपका National Current Affairs दिया हुआ था, तो National Current Affairs हम अपना पूरा कर चुके हैं पूरे एक साल का। तो अगर आपने इन क्लास को नहीं देखा है तो आप इसी चैनल पर जाकर National Current Affairs को अपना पूरा कर सकते हैं, ठीक है। देखिए National Current Affairs के बाद आपका दिया हुआ है International Current Affairs, ठीक है। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जितनी भी करंट अफेयर की घटनाएं पूरे एक साल में घटी थी तो वो हमने सब डिस्कस कर चुके हैं, ठीक है। तो हमारा International Current Affairs भी अब पूरा हो चुका है। तो जैसे जैसे आप क्लास कर रहे होंगे रेगुलरली, आपके अंदर कॉन्फिडेंस बिल्डअप हो रहा होगा, ठीक है, आपको कॉन्फिडेंस फील हो रहा होगा। अगर आप अपने इसके साथ में शॉर्ट नोट्स भी बना रहे हैं तो आपका कॉन्फिडेंस दुगना हो जाने वाला है फ्रेंड्स, ठीक है। तो आप देख सकते हैं कि International Current Affairs के बाद आपका दिया हुआ है Economic का करंट अफेयर। तो यहाँ पर इसी तरीके से सब्जेक्ट वाइज करंट अफेयर को डिवाइड किया गया है बहुत ही अच्छे से। तो यहाँ पर हमारा पूरे एक साल का Economics का करंट अफेयर कवर हो जाएगा। तो आज Economics के करंट अफेयर की आपकी पहली क्लास है, ठीक है। तो इस पर 2 से 3 क्लास आएंगी और आपका Economics का करंट अफेयर कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। देखिए Economics के करंट अफेयर के बाद है आपका साइंस एंड टेक्नोलॉजी का करंट अफेयर। तो हम इस करंट अफेयर को कंप्लीट करने के बाद आपका साइंस टेक्नोलॉजी का करंट अफेयर को कवर करेंगे, ठीक है। और उसके बाद हम जो Environment से रिलेटेड करंट अफेयर है वो भी हम पूरा यहाँ पर डिस्कस करेंगे। तो इस तरीके से हम इस पूरी मैगजीन को यहाँ पर कवर करने वाले हैं बहुत ही अच्छे से। इसके बाद क्योंकि आप हो सकता है UPPCS का, आ, पेपर देने जा रहे हैं, Prelims है अभी 14 मई को, ठीक है। तो UPPCS से रिलेटेड जितना भी करंट अफेयर है वो हम यहाँ पर कवर करेंगे। अगर आप BPSC देने जा रहे हैं सिक्सटी नाइन्थ BPSC, तो यहाँ पर हम बिहार के, बिहार से रिलेटेड जितना भी करंट अफेयर है वो कवर करेंगे। जितने भी पूरे एक साल में शॉर्ट न्यूज थी, ठीक है, उसको हम कवर करेंगे। और स्पोर्ट्स से रिलेटेड क्वेश्चंस बहुत आते हैं करंट अफेयर के आपके एग्जाम में, तो स्पोर्ट्स से रिलेटेड करंट अफेयर हम एक क्लास में अपना कवर कर लेंगे। तो इस तरीके से हम इस पूरी मैगजीन को यहाँ पर कवर कर रहे हैं, जैसा कि आपने देखा। तो फ्रेंड्स, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले, वीडियो को लाइक और कमेंट जरूर किया करें। एक चीज और, आप अगर आप चाहें तो हमारा Telegram group at the rate P C S mind for you इसको ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पर हम आपको, अ, रेगुलरली कुछ ना कुछ अपडेट प्रोवाइड कराते रहते हैं। और हमने यहाँ पर, यहाँ पर इस मैगजीन की पीडीएफ भी प्रोवाइड कराई है आपको। तो अगर आप इस मैगजीन की पीडीएफ को चाहते हैं, अ, तो आप at the rate P C S mind for you को ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं फिर आज की क्लास।
तो देखिए फ्रेंड्स, ये आपका इकोनॉमिक का Current Affairs है पूरे एक साल का। एक चीज़ मैं आपको बता दूं, आपका यहाँ पर कंटेंट इंग्लिश में रहने वाला है, लेकिन मैं इसको हिंदी में एक्सप्लेन करूंगी बहुत ही सिंपल लैंग्वेज में, ठीक है। तो आपको यहाँ पर समझने में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। ले-, फ्रेंड्स ऐसा है कि हिंदी में जो है इस मैगजीन का पीडीएफ कहीं भी अवेलेबल नहीं है, इसीलिए हमें इंग्लिश का कंटेंट को यूज़ करके उसको हिंदी में एक्सप्लेन करना पड़ रहा है। लेकिन आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, आपको यहाँ पर सब कुछ समझ में आने वाला है। आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से जितना इंपॉर्टेंट है मैं आपको बता दूंगी, सिर्फ आपको वही चीज़ें याद रखनी है, ठीक है। फालतू में सब कुछ याद रखने की कोई ज़रूरत नहीं है। देखिए सबसे पहले न्यूज़ है आपके सामने सिटी फाइनेंस रैंकिंग 2022। तो फ्रेंड्स क्या हुआ इसमें, देखिए दिसंबर 2022 में ministry of housing and urban affair ने दो की इनिशिएटिव को लॉन्च किया, ठीक है। दो नई योजनाएं या दो इनिशिएटिव को लॉन्च किया, जिसमें पहले का नाम है आपका सिटी फाइनेंस रैंकिंग और दूसरा है सिटी ब्यूटी कंपटीशन। तो बेसिकली इन दोनों की इनिशिएटिव का उद्देश्य क्या है, तो इनका उद्देश्य है फ्रेंड्स जो पब्लिक स्पेसेस होते हैं, ठीक है, सिटीज़ और वर्ल्ड जो होते हैं उसमें जो पब्लिक स्पेस होते हैं उनको ज़्यादा से ज़्यादा ब्यूटीफुल, इनोवेटिव एंड इंक्लूसिव बनाना, तो उनकी सुंदरता को बढ़ाना, उनमें नए नए इनोवेशन करना, ठीक है। तो यही इनका मकसद है। और सिटी ब्यूटी कंपटीशन जो है इसमें वार्ड्स एंड जो पब्लिक प्लेसेस हैं वो पार्टिसिपेट करेंगे, लेकिन पार्टिसिपेट करें, करना जो है उनके लिए वॉलेंटरी है। वॉलेंटरी का मतलब होता है स्वैच्छिक, वो अपनी मर्जी से इस पे पार्टिसिपेट कर भी सकते हैं और नहीं भी कर सकते हैं, ठीक है। कोई बाइंडिंग चीज़ें यहाँ पर नहीं है। तो आप जैसा कि देख सकते हैं कि यहाँ पर पब्लिक स्पेसेस को मोस्ट ब्यूटीफुल वर्ल्ड और मोस्ट ब्यूटीफुल पब्लिक प्लेसेस में कन्वर्ट किया जाएगा, ठीक है। तो आप समझ गए होंगे कि आखिर ये क्या है, बस आपको यहाँ पर इतना याद रखना है, ठीक है। तो इसको किसने लॉन्च किया है, ministry of housing and urban affair ने सिटी फाइनेंस रैंकिंग और सिटी ब्यूटी कंपटीशन को लॉन्च किया है पब्लिक स्पेसेस को ब्यूटीफुल बनाने के लिए। सिंपल, बस इतना आपको याद रखना है। फिर दूसरी न्यूज़ है आपके सामने, fifth edition of youth collab India. तो फ्रेंड्स जैसा कि आप देख सकते हैं कि यूथ कोलैब इंडिया ये एशिया पैसिफिक रीजन का लार्जेस्ट यूथ इनोवेशन मूवमेंट है, ठीक है। यहाँ पर आपको याद रखना है कि इसको किसने लॉन्च किया है, तो इसको लॉन्च किया है आपका अटल इनोवेशन मिशन ने, ठीक है, नीति आयोग और यूएनडीपी इंडिया और सिटी फाउंडेशन के साथ मिलकर। तो इन सब ने मिलकर यूथ कोलैब इंडिया को लॉन्च किया है और इसको सबसे पहले लॉन्च किया गया था 2019 में, ठीक है। तो आपको ये चीज़ें यहाँ पर याद रखनी है। और यहाँ पर आपको अटल इनोवेशन मिशन के बारे में भी थोड़ा सा याद रखना है। अटल इनोवेशन मिशन को सबसे पहले लॉन्च किया गया था 2016 में। ये डेट आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और किसने लॉन्च किया था अटल इनोवेशन मिशन को, तो नीति आयोग ने इसको लॉन्च किया था, ठीक है। यहाँ पर बेसिकली जो यूथ है हमारे उसमें इनोवेशन, आंट्रप्रेन्योरशिप, ठीक है, इन चीज़ों को बढ़ावा देने के लिए ही आपके अटल अटल इनोवेशन मिशन को लॉन्च किया गया था, ठीक है। School level, university, research institutions, MSME, इन सब में जो है हमें आंट्रप्रेन्योरशिप यानी कि उद्योगों को, इनोवेशन को, साइंस को, टेक्नोलॉजी को बढ़ावा देना है, ठीक है, यही इसका बेसिकली मकसद है। तो देखिए तीसरी न्यूज है आपके सामने ग्लोबल मिनिमम टैक्स। तो फ्रेंड्स ग्लोबल मिनिमम टैक्स क्या है? तो बेसिकली यहाँ पर एक संस्था है OECD। OECD का मतलब होता है organisation for economic cooperation and development. तो OECD ने बेसिकली जो बिग कंपनी यानी कि जो बड़ी-बड़ी कंपनीज हैं, ठीक है, उनके लिए एक मिनिमम टैक्स रेट, न्यूनतम कर दर, ठीक है, फिक्स की है, ये है 15%, ठीक है। तो और ये किसके साथ मिलकर किया है? जो यूरोपियन यूनियन, ठीक है, ईयू के साथ मिलकर ये चीज़ की गई है। तो OECD ने यूरोपियन यूनियन के मेंबर्स के साथ मिलकर जो बड़ी-बड़ी कंपनी होती हैं उनके लिए एक मिनिमम टैक्स रेट फिक्स की है 15%, ठीक है। तो ये क्यों किया गया है? ये इसलिए किया गया है क्योंकि जो बड़ी-बड़ी कंपनी थी वो टैक्स से बचने का हमेशा प्रयास करती थी, ठीक है। और एक वर्ड आप यहाँ पर देख सकते हैं टैक्स हेवन। तो टैक्स हेवन का मतलब यही है कि जो बड़ी-बड़ी कंपनियां हैं वो टैक्स से बचने के लिए खुद को ऐसी दूसरी कंट्री में शिफ्ट कर लेती थी जहां पर टैक्स की दर कम हुआ करती थी। इसीलिए OECD ने यूरोपियन यूनियन के मेंबर्स के साथ मिलकर ये एक मिनिमम टैक्स रेट, रेट को फिक्स कर दिया है 15%, जिससे जो बड़ी-बड़ी कंपनियां हैं वो टैक्स देने से ना बच पाएं, ठीक है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट न्यूज़। नेक्स्ट है आपका migration and development brief of World Bank. तो वर्ल्ड बैंक ने यहाँ पर माइग्रेशन और डेवलपमेंट पर एक ब्रीफ रिपोर्ट जो है अभी जारी की है, तो देखते हैं इसको। तो फ्रेंड्स जैसा कि आप देख सकते हैं इस रिपोर्ट को नवंबर 2022 में पब्लिश किया है वर्ल्ड बैंक ने, ठीक है। और इस रिपोर्ट में ये कहा गया है, इस रिपोर्ट में इंडिया जो है रेमिटेंस के मामले में टॉप पर आया है, ठीक है, नंबर वन पोजीशन पर आया है इंडिया। इंडिया ने 2022 में एक रिकॉर्ड सेट किया है 100 बिलियन, ठीक है, डॉलर को रेमिटेंस प्राप्त करने का एक रिकॉर्ड सेट किया है। रेमिटेंस का मतलब क्या होता है? देखिए रेमिटेंस का मतलब होता है इंडिया के जो लोग विदेशों में हैं, ठीक है, और विदेशों से इंडिया में, ठीक है, वहां से अपना अर्निंग कर कर इंडिया में भेज रहे हैं डॉलर की फॉर्म में, ठीक है, तो इससे इंडिया में डॉलर बढ़ रहा है ना, तो इसी को ही रेमिटेंस बोलते हैं। वो अपने रिश्तेदारों को पैसा भेजते हैं, ठीक है। तो इंडिया के लोग आपको पता ही है कि कितने ज़्यादा बाहर हैं, ठीक है, अमेरिका, कनाडा वहाँ पर रहते हैं, तो वहाँ से अपने रिश्तेदारों को पैसा भेजते हैं। तो इस बार इंडिया ने जो है टॉप पर आया है, नंबर वन पर आया है, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। और आप देख सकते हैं यहाँ पर, देखिए इस चार्ट को देखिए, इंडिया देखिए टॉप पर है, ठीक है, इंडिया ने हंड्रेड बिलियन, ठीक है, हंड्रेड बिलियन जो है रेसिपिएंट रेमिटेंस को प्राप्त किया है, ठीक है, तो टॉप पर आया है। रेमिटेंस को हिंदी में बोलते हैं प्रेषित धन, ठीक है, प्रेषित धन का मतलब वही होता है। तो टॉप पर कौन है, जैसा कि आप देख सकते हैं इंडिया। इंडिया के बाद किसका नंबर है? मैक्सिको, ठीक है, दूसरे नंबर पर मैक्सिको है, तीसरे नंबर पर चाइना है, चौथे नंबर पर फिलीपींस है। बस आप इन टॉप थ्री को याद रखना, इंडिया, मैक्सिको, चाइना। और आपके लिए इंपॉर्टेंट ज्यादा यही है कि रेमिटेंस के मामले में इंडिया ने टॉप किया है इस बार, ठीक है, 2022 में। बस चलिए देखते हैं नेक्स्ट न्यूज।
तो फ्रेंड्स बेसिकली इस रिपोर्ट में क्या कहा है, देखिए report on trend and progress of banking in India. तो इसमें इंडिया के अंदर जो बैंक है, ठीक है, बैंकों, बैंकों के ऊपर ही आरबीआई ने इस रिपोर्ट को पेश किया है। तो इसको किसने पब्लिश किया है, आरबीआई ने पब्लिश किया है। और आरबीआई ने इसमें यह किया है कि हमारे जो शेड्यूल्ड कमर्शियल बैंक है, ठीक है, तो शेड्यूल्ड कमर्शियल बैंक का जो एनपीए है, एनपीए का मतलब आप समझते हैं, देखिए एनपीए का मतलब होता है नॉन परफॉर्मिंग एसेट। तो फ्रेंड्स नॉन परफॉर्मिंग एसेट बैंकों का ऐसा धन होता है जो बैंकों ने लोगों को लोन के रूप में दिया होता है, लेकिन लोगों ने उनके लोन को वापस नहीं लौटाया होता एक निश्चित समय पर, तो ऐसे धन को बैंक जो है वो एनपीए घोषित कर देते हैं, ठीक है, नॉन परफॉर्मिंग एसेट। तो आरबीआई ने इस पर रिपोर्ट जारी की है। आरबीआई ने इसमें कहा है कि देखिए 2020 में बैंकों का जो एनपीए था वो 8.2% था और यही एनपीए 2021 में कितना हो गया, घटकर, ठीक है, डिक्लाइंड, यानी कि कमी आई है बैंकों के एनपीए में, ये अच्छी बात है, ठीक है। तो 2021 में 7.3% हो गया है और यही चीज़ लास्ट, ठीक है, एंड सितंबर 2021 में 6.9% हो गया है। तो बेसिकली आपके लिए बस इतना ही इंपॉर्टेंट है कि बैंकों का जो एनपीए है, आरबीआई ने जो रिपोर्ट जारी की है इसमें कहा गया है कि एनपीए में, बैंकों के एनपीए में कमी आई है, ठीक है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट न्यूज़। नेक्स्ट है आपकी SIDBI Google Inc partnership to help MSME. तो बस आपको यहाँ पर इतना याद रखना है कि सिडबी और गूगल इंक ने, ठीक है, पार्टनरशिप की है किस चीज़ के लिए, जो हमारा एमएसएमई सेक्टर होता है इसकी हेल्प करने के लिए, ठीक है। तो एमएसएमई सेक्टर क्या होता है हमारा, देखिए तो फ्रेंड्स एमएसएमई हमारे लघु उद्योगों से संबंधित है। हमारे जो लघु उद्योग होते हैं ना, उन्हीं को एमएसएमई कहते हैं। तो बेसिकली जो हमारे लघु उद्योग है, एमएसएमई सेक्टर है, इसी की हेल्प करने के लिए सिडबी और गूगल इंक ने जो है पार्टनरशिप की है, ठीक है। तो इसमें ये लोग क्या करने वाले हैं देखिए, तो इसमें जो है एमएसएमई को 25 लाख से 1 करोड़ तक के बीच का लोन प्रोवाइड किया जाएगा, ठीक है। इसको कौन इंप्लीमेंट करेगा, तो सिडबी इंप्लीमेंट करेगी। सिडबी की फुल फॉर्म क्या होती है, small industries development bank of India, आप देख सकते हैं, ठीक है। तो इसको 18 नवंबर 2022 को इन्होंने पार्टनरशिप की है, ठीक है। बेसिकली इसका ऑब्जेक्टिव क्या है तो आप देख सकते हैं, promotion, financing and development of MSME की फुल फॉर्म भी आप देख सकते हैं यहाँ पर, micro small and medium enterprises, ठीक है। तो एमएसएमई की हेल्प करने के लिए इन्होंने पार्टनरशिप की है, बस इतना काफी है आपके लिए। देखिए नेक्स्ट है आपका सोशल प्रोग्रेस इंडेक्स एसपीआई, ठीक है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको आपको देखना है। तो सोशल प्रोग्रेस इंडेक्स इसको किसने जारी किया है, तो इसको जारी किया है आपके economic advisory council to prime minister ने, ठीक है।
देखिए फ्रेंड्स, तो यहाँ पर बेसिकली आपको क्या याद रखना है कि जो सोशल प्रोग्रेस इंडेक्स है इसको किसने रिलीज किया है, तो इसको रिलीज किया है economic advisory council to prime minister ने, ठीक है। और इसमें बेसिकली जो हमारा स्टेट है और डिस्ट्रिक्ट है, ठीक है, उनकी सोशल प्रोग्रेस को मापा जाता है। तो इसमें जो है तीन इंडेक्स बताए गए हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं। तो क्या चीज़ हम देखेंगे इसको जारी करने के लिए, एक तो बेसिक ह्यूमन नीड्स, क्या समाज के अंदर बेसिक ह्यूमन नीड्स को पूरा किया जा रहा है, फाउंडेशन ऑफ वेलबींग और अपॉर्चुनिटी, ठीक है। तो आपको याद क्या रखना है, आपको याद रखना है कि सोशल प्रोग्रेस इंडेक्स में आपका जो पुदुचेरी है, पुदुचेरी सबसे टॉप पर आया है, ठीक है। तो पुदु, Puducherry has the highest SPI score. Puducherry के बाद है आपका लक्षद्वीप एंड गोवा, ठीक है। तो लक्षद्वीप और गोवा का नंबर आता है पुदुचेरी के बाद, तो आपको इनके नाम याद रखने हैं। और आप देख सकते हैं कि झारखंड और बिहार जो है इनका सबसे लोवेस्ट स्कोर आया है, ठीक है, सोशल प्रोग्रेस इंडेक्स में। उत्तर प्रदेश कौन से नंबर पर है, तो उत्तर प्रदेश आपका इकतीसवें नंबर पर आया है, ठीक है। अगर हम टॉप थ्री डिस्ट्रिक्ट की बात करें तो आपको इनको भी याद रखना है। टॉप थ्री डिस्ट्रिक्ट हैं, एक तो आपकी मिजोरम की डिस्ट्रिक्ट है, ठीक है, ये ऐजवाल करके कुछ नाम है। दूसरी हिमाचल प्रदेश की दो डिस्ट्रिक्ट हैं, एक तो सोलन और एक शिमला, ठीक है। तो ये तीन डिस्ट्रिक्ट हैं जो टॉप पर आई हैं सोशल प्रोग्रेस इंडेक्स में, ठीक है। तो ये चीजें आपको याद रखनी है। यहाँ पर देखिए ये रैंक वन, रैंक वन किसकी है, पुदुचेरी के है। पुदुचेरी के बाद लक्षद्वीप और गोवा है। इतना आपको याद रखना है इस इंडेक्स के बारे में, ठीक है। नेक्स्ट न्यूज है आपकी, देखिए मैटरनल मोर्टेलिटी इन इंडिया 2018 से 20। तो मैटरनल मोर्टेलिटी क्या होती है फ्रेंड्स, इसका मतलब होता है मातृ मृत्यु दर, ठीक है। इसका मतलब क्या है, मातृ मृत्यु दर, कि कितनी माताओं की मृत्यु उनकी प्रेगनेंसी के दौरान हो जाती है, ठीक है। तो ये चीज हमें इसमें बताया गया है। तो फ्रेंड्स इसको जारी पब्लिश किया गया था मैटरनल मोर्टेलिटी रिपोर्ट को 28 नवंबर 2022 को। इसको किसने पब्लिश किया था आप देख सकते हैं O R G I. O R G I का मतलब है office of the registrar general and census commissioner India, ठीक है। तो रजिस्ट्रार जनरल के द्वारा इस रिपोर्ट को जारी किया गया है। और इसमें एक अच्छी ही बात है, इसमें यह कहा गया है कि जो मातृ मृत्यु दर है इंडिया में, ठीक है, वो दो हज़ार चौदह सोलह में आप देख सकते हैं एक सौ तीस थी, ठीक है, लेकिन दो हज़ार अठारह बीस में ये घट कर 97 हो गई है, ठीक है, पर लाख। तो बस आपको यहाँ पर इतना याद रखना है कि मैटरनल मोर्टेलिटी रेट में जो है कमी आई है, ठीक है, ये घटी है, इतना आपको याद रखना है। एक चीज देखिए यहाँ पर आप इस चार्ट के द्वारा भी देख सकते हैं इस चीज को। एमएमआर का मतलब है maternal mortality rate in India. 2014-16 में कितना था 130, जबकि 2018-20 में कितना हो चुका है 97, ठीक है। तो इस चीज को आपको याद रखना है। एक चीज और याद रखनी है, स्टेट वाइज परफॉर्मेंस आपको याद रखना होगा कि टॉप पर कौन है, सबसे ज्यादा मातृ मृत्यु दर कौन से राज्य के अंदर होती है, तो ये भी इसमें बताया गया है। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स सबसे ज्यादा जो मातृ मृत्यु दर हो रही है वो असम के अंदर हो रही है, ठीक है। असम इसमें टॉप पर है, कितना है इसमें 195, ठीक है। असम के बाद आप देख सकते हैं बिहार में सबसे ज्यादा है 118, उत्तर प्रदेश में इवन सबसे ज्यादा है। तो उत्तर प्रदेश का मैटरनल मोर्टेलिटी रेट कितना है 67, इसको आपको ज़्यादा याद रखना है, ठीक है। और टॉप पर कौन है? असम, तो इसको आपको याद रखना है, ठीक है। फिर उत्तराखंड, तो ये आपको याद रखने हैं टॉप थ्री, ठीक है। तो देखिए मातृ मृत्यु दर का मतलब आप जानते ही होंगे, तो आप देख सकते हैं कि डब्ल्यू एच ओ के अकॉर्डिंग वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने क्या डेफिनेशन दी है इसकी। तो इन्होंने कहा है कि जब कोई महिला प्रेग्नेंट होती है, ठीक है, तो या तो प्रेगनेंसी के दौरान उसकी मृत्यु हो जाती है या फिर प्रेगनेंसी के बाद, ठीक है, जब डिलीवर हो जाता है बच्चा तो उसके बयालीस दिन के बाद अगर उसकी मृत्यु होती हो जाती है तो ये मैटरनल डेथ कहलाती है, ठीक है, मातृ मृत्यु दर कहलाती है। और इसके लिए सरकार जो है बहुत सारे स्टेप्स भी उठा रही है। तो उन्होंने जो है माताओं को बचाने के लिए जननी शिशु सुरक्षा कार्यक्रम भी स्टार्ट किया था, ठीक है, जननी सुरक्षा योजना स्टार्ट की है, सुरक्षित मातृत्व आश्वासन भी स्टार्ट किया है। तो काफ़ी सारी स्कीम है जो इन्होंने इस दिशा में लॉन्च की है इस रेट को कम करने के लिए, ठीक है। तो फ्रेंड नेक्स्ट है आपकी first green steel brand Kalyani Ferrista. तो आप देख सकते हैं तो फर्स्ट, ठीक है, यहाँ पर क्या इंपॉर्टेंट है, ये ग्रीन वर्ड जो है, ठीक है, ग्रीन स्टील ब्रांड, इससे ये इंपॉर्टेंट हो जाती है। तो फर्स्ट इंडिया का ग्रीन स्टील ब्रांड कौन सा बना है, तो ये बना है आपका कल्याणी फेरिस्टा, ठीक है। इसको union minister of steel and civil aviation Shri Jyotiraditya ने इसको जो है लॉन्च किया था, ठीक है, बीस दिसंबर दो हज़ार बाईस को न्यू दिल्ली में। तो ये क्यों इंपॉर्टेंट हो जाता है ये स्टील ब्रांड? तो फ्रेंड्स क्योंकि ये ग्रीन स्टील ब्रांड है, ठीक है, इसमें जो पुणे बेस्ड स्टील कंपनी इसको बनाएगी, ठीक है, कल्याणी ग्रुप, और इसमें क्या यूज करके बनाएगी, तो रिन्यूएबल एनर्जी रिसोर्स को यूज करेगी, ठीक है, जीरो कार्बन फुटप्रिंट को इस चीज में फॉलो किया जाएगा। तो बेसिकली आप बोल सकते हैं कि ये एनवायरनमेंट फ्रेंडली होगा, एनवायरनमेंट को कोई इससे नुकसान नहीं होगा, ठीक है, इसीलिए ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो आपसे पूछा जा सकता है कि फर्स्ट ग्रीन स्टील ब्रांड कौन सा बना है इंडिया का, तो कल्याणी फेरिस्टा बना है, ठीक है, बस आपको इतना याद रखना है यहाँ पर। तो नेक्स्ट न्यूज़ है आपकी N M D C wins I E I industry excellence award दो हज़ार बीस। तो आई ई आई का मतलब होता है इंस्टीट्यूशंस ऑफ इंजीनियर्स इंडिया, तो इस अवार्ड को जीता है आपका एन एम डी सी ने। तो फ्रेंड्स एन एम डी सी का मतलब होता है नेशनल मिनरल डेवलपमेंट कॉरपोरेशन। तो इस कंपनी ने जो है institutions of engineers India excellence award दो हज़ार बाईस को जीत लिया है। बस आपको यहाँ पर इतना याद रखना है, ठीक है। तमिलनाडु चेन्नई में ये जो एन एम डी सी है ये लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है आयरन और, आयरन और एक मिनरल है, ठीक है, तो इसकी बस इतना आपको याद रखना है। नेक्स्ट है आपका श्योरिटी बॉन्ड इंश्योरेंस। तो फ्रेंड्स श्योरिटी बॉन्ड इंश्योरेंस को उन्नीस दिसंबर दो हज़ार बाईस को union minister road transport and highway Shri Nitin Gadkari ने जो है इस स्कीम को लॉन्च किया है। और इसका ऑब्जेक्टिव क्या है, इसका ऑब्जेक्टिव है जितने भी इंफ्रास्ट्रक्चर से रिलेटेड प्रोजेक्ट हैं उनकी सिक्योरिटी को अरेंजमेंट करना।
तो फ्रेंड्स नेक्स्ट है आपकी minimum support price for all kharif crops for marketing session 2022-23। बस आपको यहाँ पर इतना याद रखना है कि जो आपका एमएसपी, एमएसपी का मतलब होता है मिनिमम सपोर्ट प्राइस। तो मिनिमम सपोर्ट प्राइस को कौन रिलीज करता है, तो इसको रिलीज करती है cabinet committee on economic affairs, ठीक है, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है। तो अभी जो आपकी एमएसपी को रिलीज किया गया है उसमें इंक्रीज किया गया है, ठीक है, सभी खरीफ क्रॉप्स और रबी क्रॉप्स के लिए एमएसपी प्राइस को क्या किया गया है, इंक्रीज किया गया है, बढ़ाया गया है। बेसिकली जो मिनिमम सपोर्ट प्राइस है आपका, ये क्या होता है, ये एक न्यूनतम समर्थन मूल्य होता है जो सरकार हर साल जारी करती है आपकी रबी और खरीफ फसलों के लिए, ठीक है। इसका मतलब ये है कि जो एमएसपी प्राइस होगा, ठीक है, जिस भी फसल के लिए सरकार ने जो भी एमएसपी प्राइस डिक्लेयर किया है, अगर कोई किसानों से उनकी फसल नहीं बेच मतलब बिक पाती है, ठीक है, तो सरकार उस फसल को खरीद लेती है। किस प्राइस पर खरीदेगी सरकार, एमएसपी प्राइस पर खरीदेगी, ठीक है, यही होता है। तो आप देख सकते हैं इसको इंक्रीज किया है, बढ़ाया गया है। जैसे कि हमारी ज्वार फसल है, ठीक है, तो 2021-22 में कितना एमएसपी सरकार ने डिक्लेयर किया था, 2738, ठीक है, लेकिन 2022-23 के सेशन के लिए इसको बढ़ा दिया गया है, 2970 कर दिया गया है, ठीक है। तो इस तरीके से इसको इंक्रीज किया गया है। इसको, इन डेटा को आपको याद बिल्कुल नहीं रखना है, ठीक है, जैसे कि मैंने आपको बताया। फिर बस आपको यहाँ पर याद रखना है कि एमएसपी को कौन रिलीज करता है, तो cabinet committee on economic affairs. इतना ही आपके लिए यहाँ पर काम की न्यूज़ है, ठीक है। देखिए नेक्स्ट है आपका REC accorded with Maharatna company status, ठीक है। तो आपकी आरईसी कौन सी कंपनी है, इस कंपनी का नाम है रूरल इलेक्ट्रिफिकेशन कॉरपोरेशन, ठीक है। तो रूरल इलेक्ट्रिफिकेशन कॉरपोरेशन को फ्रेंड्स यहाँ पर महारत्ना कंपनी का दर्जा दे दिया गया है। बस आपको यहाँ पर इतना याद रखना है। तो 30 नवंबर 2022 को भारत में 12 महारत्ना कंपनी हो चुकी है टोटल, ठीक है। तो इतना आपको याद रखना है। नेक्स्ट है आपका फोर्ब्स इंडियाज 100 रिचेस्ट पीपल। तो आपको पता है कि फोर्ब्स हर साल जो है इंडिया के आई I mean mean, एक जो है लिस्ट जारी करता है, तो जिसमें इंडिया के 100 रिचेस्ट पीपल की लिस्ट जारी की है। किसने? ये फोर्ब्स ने लिस्ट जारी की है। तो आपको पता ही है कि इंडिया के अंदर टॉप 10 रिचेस्ट कौन है, ठीक है। तो आप देख सकते हैं नंबर 1 पर आपके गौतम अडानी आए हैं। तो इंडिया के सबसे रिचेस्ट कौन है? गौतम अडानी, ठीक है। इसके बाद मुकेश अंबानी का नंबर है, तो ये आप देख सकते हैं, ठीक है। बस टॉप 2 को आप याद रखना कि गौतम अडानी और मुकेश अंबानी, ठीक है। नेक्स्ट है आपकी CCI imposed a penalty nine three six point four four crore on Google, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हुआ है फ्रेंड्स, जो सीसीआई, सीसीआई कौन है? सीसीआई का मतलब होता है कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया, ठीक है। कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया ने आपको पता होगा कि गूगल के ऊपर 936.44 करोड़ रुपए की पेनल्टी लगाई थी। पेनल्टी का मतलब सजा होता है, ठीक है। तो पेनल्टी लगाई थी किसने? कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया ने गूगल के ऊपर, ठीक है। क्यों? Because abusing its dominant position. तो सीसीआई यानी कि जो कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया है, इसने गूगल के ऊपर पेनल्टी इसलिए लगाई क्योंकि इसने कहा कि जो अपनी एक पोजीशन है गूगल की इंडिया के अंदर, वो उसका गलत इस्तेमाल कर रहा है, ठीक है, अब्यूजिंग, तो इसीलिए। और इन्होंने कहा कि डिस्क्रिमिनेटरी प्रैक्टिसेस, और गूगल क्या कर रहा है, एक भेदभाव वाली नीतियों का पालन कर रहा है, ठीक है, और जो उसका बिहेवियर है गूगल का वो एंटी कॉम्पिटिटिव है, ठीक है, प्रतिस्पर्धा से अलग कर देता है चीज़ों को। तो इसीलिए जो है हमारे कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया ने गूगल के ऊपर पेनल्टी लगाई थी, ठीक है। तो आपको यहाँ पर याद रखना है। देखिए इंडिया के अंदर देखिए यहाँ पर एक नाम आप देख सकते हैं, बिग टेक कंपनीज। तो जो सबसे बड़ी tech company, tech company basically क्या होती है, ये बहुत ही बड़ी टेक्नोलॉजी से रिलेटेड कंपनियां होती हैं। और इंडिया के अंदर ऐसी बिग फाइव जो है, टॉप फाइव पर कौन है आपकी, Amazon, Apple, Facebook, Google, Microsoft, ये टॉप फाइव जो है बिग टेक कंपनी है, ठीक है। तो आप यहाँ देख सकते हैं जो कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया है, इसको कंपटीशन एक्ट 2002 के आधार पर इसको एस्टेब्लिश किया गया था, इसकी स्थापना की गई थी, ठीक है। फिर नेक्स्ट है आपका, तो फ्रेंड्स बेसिकली इस रिपोर्ट में इंडिया के बाह्य ऋण के बारे में बताया गया है। तो इस रिपोर्ट को किसने जारी किया है, तो आप देख सकते हैं 5 सितंबर 2022 को एक्सटर्नल डेप्ट मैनेजमेंट यूनिट, जो कि मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस, ठीक है, Economic Affairs के अंदर काम करती है, तो इसने इस रिपोर्ट को रिलीज किया है। और इसमें यह बताया गया है कि जो इंडिया का एक्सटर्नल डेप्ट है, यानी कि जो इंडिया पर बाह्य ऋण है, ठीक है, वो 2022 में कितना है। देखिए 2021 में इंडिया का जो बाह्य ऋण था वो पाँच सौ सैंतीस पॉइंट सात बिलियन के करीब था, ठीक है, लेकिन ये मार्च 2022 में कितना हो गया है, 620.7 बिलियन। तो ये क्या हुआ है, ग्रो, यानी कि बढ़ा है। कितना बढ़ा है, 8.2% बढ़ा है, ठीक है। तो आपको इतना याद रखना है कि इस रिपोर्ट में ये कहा गया है कि इंडिया का जो एक्सटर्नल डेप्ट है वो ग्रो अप हुआ है, 8.2% बढ़ा है, ठीक है, इतना आपको याद रखना है। नेक्स्ट है आपका नेशनल टेक्निकल टेक्सटाइल मिशन। देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले आप यहाँ पर ये चीज़ समझिए कि टेक्निकल टेक्सटाइल क्या होता है। देखिए आपको इतना पता होगा कि टेक्सटाइल कपड़ों से रिलेटेड होता है, ठीक है, जो सेक्टर है हमारा, लेकिन यहाँ पर बात हो रही है टेक्निकल टेक्सटाइल की। तो आप यहाँ पर समझिए कि जो टेक्निकल टेक्सटाइल होता है, यहाँ पर हम ऐसे कपड़ों की बात कर रहे हैं जो बेसिकली आपकी जिसमें टेक्नोलॉजी का यूज़ होता है। और टेक्नोलॉजी का यूज़ हम कौन से कपड़ों में करते हैं, तो आप देख सकते हैं जो हमारी आर्मी पहनती है, ठीक है, पुलिस फोर्स के पास होते हैं, डॉक्टर्स के पास होते हैं, और आप जानते हैं साइंटिस्ट के पास होते हैं, ठीक है। आपने देखा होगा वैज्ञानिकों को जो हम स्पेस में जाते हैं, अंतरिक्ष में, तो आपने देखा होगा उनके कपड़े टेक्नोलॉजी से बेस्ड होते हैं, ठीक है। तो हमें ऐसे टेक्निकल टेक्सटाइल में अपने आप को जो है आगे बढ़ाना है, इसी मिशन को यहाँ पर लॉन्च किया गया है। तो इस मिशन को 14 सितंबर 2022 को लॉन्च किया गया है, ठीक है, टेक्निकल टेक्सटाइल के लिए। और हम यहाँ पर चाहते हैं कि हम जो सौंदर्य यानी कि जो ब्यूटीफुल, ठीक है, फैंसी ड्रेस के बदले हम टेक्निकल टेक्सटाइल पर ज़्यादा बल दें, ठीक है, इसको ज़्यादा बढ़ाएं, हम ऐसा चाहते हैं। और इसको फाइनेंशियल ईयर 2020-21 से 2023-24 तक के लिए लॉन्च किया गया है। कौन इसको इंप्लीमेंट करेगी, तो मिनिस्ट्री ऑफ टेक्सटाइल।
तो हम यहाँ पर चाहते हैं इंडिया को टेक्निकल टेक्सटाइल में एक ग्लोबल लीडर के रूप में उभारना, ठीक है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर, देखिए सबसे जो बिगेस्ट प्लेयर हैं टेक्निकल टेक्सटाइल, यानी कि जो टेक्नोलॉजी से रिलेटेड कपड़े हैं उनको बनाने के मामले में तो अमेरिका आपका टॉप पर है। इसके बाद जो आपका वेस्टर्न यूरोप है, चाइना है, जापान है, तो ये टेक्निकल टेक्सटाइल में टॉप पर है, ठीक है। अगर हम बात करें वर्ल्ड मार्केट की तो दो सौ पचास बिलियन डॉलर के करीब, ठीक है, टेक्निकल टेक्सटाइल का मार्केट है, जिसमें इंडिया का शेयर कितना है, सिर्फ सोलह बिलियन, ठीक है, सोलह बिलियन है और हम मान सकते हैं कि ये सिर्फ छः परसेंट है, ठीक है। तो बस आपको यहाँ पर इतना याद रखना है। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट न्यूज़। फ्रेंड नेक्स्ट है हमारी इंडिया टॉप रेमिटेंस रेसिपिएंट। तो हमने ये तो अभी देखी थी, ठीक है, 2021 डब्ल्यू एच ओ। तो डब्ल्यू एच ओ ने भी इंडिया को टॉप रेमिटेंस घोषित घोषित किया है। रेमिटेंस वही है प्रेषित धन जो विदेशों से अपने रिलेटिव्स को विदेशों में जो लोग रह रहे हैं वो भेजते हैं, ठीक है। तो आपको मैंने बताया था कि टॉप पर कौन आया है, टॉप पर इंडिया आया है, इंडिया के बाद चाइना और मैक्सिको का नंबर है, ठीक है। इस चीज़ को आपको यहाँ पर याद रखना है। तो आप देख सकते हैं सोर्स यूनाइटेड स्टेट जो लार्जेस्ट सोर्स कंट्री है रेमिटेंस की, यानी कि जहां सबसे ज़्यादा इंडिया के लोग रहते हैं, तो फ्रेंड्स वो है, देखिए आप देख सकते हैं अमेरिका है, यूएसए, यूएई, संयुक्त अरब अमीरात है, सऊदी अरबिया है, स्विट्ज़रलैंड है, ठीक है। तो यहाँ हमारे जो विदेशी प्रवासी हैं वो लोग यहाँ पर रहते हैं इंडिया से, ठीक है। आपको यहाँ पर बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्ट है आपके लिए यहाँ पर जो आपको याद रखना है, ये एग्जाम में अक्सर पूछा जाता है। तो आप देख सकते हैं कि डब्ल्यू एच ओ और इंडिया के बारे में आपको देखना है। तो इंडिया डब्ल्यू एच ओ का मेंबर कब बना था? तो इंडिया डब्ल्यू एच ओ का मेंबर बना था 12 जनवरी 1948 को, ठीक है। एक चीज़ और याद रखनी है, यहाँ पर इंडिया ने डब्ल्यू एच ओ की हेल्प से 1977 में इंडिया से स्मॉल पॉक्स को पूरी तरह से ख़त्म कर दिया था, ठीक है। तो आपसे पूछा जा सकता है कि स्मॉल पॉक्स को इंडिया ने कब ख़त्म किया, तो ये 1977 में ख़त्म किया, ठीक है। और 27 मार्च 2014 को इंडिया को पोलियो फ्री सर्टिफिकेशन भी डब्ल्यू एच ओ ने दे दिया था, ठीक है। तो इंडिया से अभी स्मॉल पॉक्स और जो पोलियो की बीमारी है ये पूरी तरह से ख़त्म हो चुकी है। यहाँ पर आपको डेट याद रखना होगा, पोलियो पोलियो फ्री इंडिया कब हुआ था, 2014 में, और स्मॉल पॉक्स फ्री कब हुआ है, 1977 में, ठीक है। तो ये पॉइंट आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। तो फ्रेंड्स आगे की करंट अफेयर हम नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करेंगे। अभी आपकी काफ़ी सारी रह रही है Economics की करंट अफेयर, लेकिन हम क्लास को ज़्यादा बड़ा नहीं करना चाहते हैं, हम चाहते हैं कि आप पर ज़्यादा बर्डन फील ना हो। तो फ्रेंड्स अगर आपको क्लास पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और कमेंट ज़रूर किया करें, और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर ले। तो फिर मिलते हैं फ्रेंड नेक्स्ट क्लास में। Thank you so much.